हेलो गाइज, तो आज के इस वीडियो में हम लोग N C E R T eleven हम लोग क्या कर रहे हैं, N C E R T N C E R T eleven N C E R T eleven का एनिमल किंगडम पोर्शन कर रहे हैं। एनिमल किंगडम का ये जो फाइलम नंबर कौन सा है, फोर्थ नंबर। फर्स्ट पे हम लोग क्या किए थे, पोरीफेरा किए थे, फिर सिलेंट्रेटा, फिर टीनोफोरा किए थे, और अब करने जा रहे हैं platyhelminthes, P L A T Y H E L M I N T H E S, platyhelminthes. तो आज के इस वीडियो में platyhelminthes करेंगे और ये एनिमल किंगडम की पूरी कंप्लीट सीरीज चल रही है। जितने भी student nursing paramedical pharmacy दो हज़ार इक्कीस में या NEET का एंट्रेंस एग्जाम देने जा रहे हैं तो उन सभी स्टूडेंट के लिए वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आप लास्ट तक वीडियो देखते हैं, और ये देखिए अभी मैं हिंदी में करा रहा हूँ, इसी वीडियो में हिंदी जैसे ही ख़त्म हो जाती है इंग्लिश भी कराएंगे। अगर आप कंप्लीट दोनों वीडियो देखते हैं तो हंड्रेड परसेंट आप अगर यहाँ से इस पोर्शन से क्वेश्चन आता है तो हंड्रेड परसेंट गलत नहीं करेंगे, क्योंकि मैं कुछ छोड़ भी नहीं रहा हूँ। तो चलिए हम लोग platyhelminthes शुरू करते हैं और आप लोग एकदम लास्ट तक वीडियो देखिए और ध्यान से, ऐसा मत करिए कि आप लोग अभी पढ़ाई नहीं कर रहे हैं। हंड्रेड परसेंट अभी आप लोग पढ़ाई नहीं कर रहे हैं, जब फॉर्म आ जाएगा तब आप पढ़ाई शुरू करेंगे तो फिर आप सिलेक्शन से काफ़ी दूर हो जाएंगे, क्योंकि अभी काफ़ी बच्चे पढ़ाई शुरू कर दिए हैं और अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं, और जो स्टूडेंट पढ़ाई नहीं अभी शुरू किए हैं वो पढ़ाई कर दें, अभी टाइम है, तो दो हज़ार इक्कीस में सिलेक्शन आप ले सकते हैं। चलिए platyhelminthes हम शुरू करते हैं। इस संघ के प्राणी पृष्ठाधार रूप से चपटे होते हैं, तो यही क्वेश्चन पूछा जाता है, चपटे कृमि किसको कहते हैं, तो platyhelminthes को, इसलिए इन्हें सामान्यतया चपटे कृमि कहा जाता है। ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है। इस समूह के अधिकांश प्राणी मनुष्य तथा अन्य प्राणियों में अंतःपरजीवी के रूप में पाए जाते हैं। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, इंडोपैरासाइट मतलब अंतःपरजीवी के रूप में पाए जाने वाले कौन से हैं, किस फाइलम में पाए जाते हैं, तो platyhelminthes. चपटे कृमि द्विपार्श्व सममित त्रिकोरकी तथा अग्र अप्रगुही होते हैं। इनमें अंग स्तर का शरीर संगठन होता है, ये भी देख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। परजीवी प्राणी में अंकुश तथा चूसक पाए जाते हैं। कुछ चपटे कृमि खाद्य पदार्थ को परपोषी से सीधे अपने शरीर की सतह से अवशोषित करते करते हैं। ज्वाला कोशिकाएं परासरण नियंत्रण तथा उत्सर्जन में सहायता करती हैं। काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा जाता है कौन सी कोशिकाएं होती हैं जो परासरण नियंत्रण उत्सर्जन में सहायता करती हैं। उत्सर्जन मीन एक्सक्रीशन, जो वेस्ट प्रोडक्ट हो उससे निकालती हैं, और परासरण मीन जो क्या होता है, जो शरीर के अंदर का मिनरल न्यूट्रिशन होता है जैसे सोडियम पोटेशियम, ये सब परासरण नियंत्रण करती हैं, ऑस्मो रेगुलेशन उसी को कहते हैं। नर मादा अलग नहीं होते, हर्माफ्रोडाइट होते हैं। ये भी काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा गया है कि नर मादा अलग नहीं होते किस फाइलम में, तो platyhelminthes में। अगर इसमें पूछा जाता कि मतलब इसमें दो तीन फाइलम, इसके पहले मैंने बताया था कि नर मादा अलग किसमें नहीं होते हैं, तो यहीं नोट डाउन भी कर सकते हैं आप। स्पंज में, S P O N G E, sponge में भी नर मादा अलग नहीं होते। और एक फाइलम मैंने बताया था टीनोफोरा भी, टीनोफोरा में आप लिख लीजिए C T E N O, Ctenophora phylum में भी क्या नहीं था, इसमें नर मादा अलग नहीं थे। और एक फाइलम तो ये अभी पढ़ ही रहे हैं, तो तीन चीज़ हो गया, स्पंज हो गया, टीनोफोरा और platyhelminthes तो पढ़ ही रहे हैं, जिसमें नर मादा अलग नहीं होते हैं, जिसको हर्माफ्रोडाइट कहते हैं। इसके पहले वीडियो में मैंने बताया भी था। तो नर मादा अलग नहीं होते। निषाचन जो होते हैं, निषेचन मतलब फर्टिलाइजेशन आंतरिक होता है, ये भी काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा गया है कि इंटरनल फर्टिलाइजेशन इसमें होता है। और जो डेवलपमेंट होता है थ्रू मेनी लार्वल स्टेज के थ्रू, ये देखिए, तथा परिवर्धन में बहुत सी लार्वा अवस्था पाई जाती हैं। परिवर्धन मीन्स डेवलपमेंट, डेवलपमेंट जब होता है, जैसे जब पैदा होगा तो छोटे से बड़े से लेके उसी को डेवलपमेंट कहते हैं। तो इसमें ढेर सारी क्या पाई जाती हैं, लार्वा अवस्था, एक दो तीन चार पाँच लार्वा अवस्था पाई जाती है। तो अभी हम लोग लार्वा अवस्था भी देखते हैं, क्वेश्चन वहाँ से पूछा भी गया है। देखिए ये question very most important question है, बार बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि हम लोग को बताना होता है किसमें पुनरुद्भवन की असीम क्षमता पाई जाती है। मतलब क्या कह रहा है, रीजनरेशन कैपेसिटी सबसे अधिक किसमें पाई जाती है, तो प्लेनेरिया होती है। रीजनरेशन कैपेसिटी जैसे छिपकली आप लोग देखे होंगे, छिपकली की मान लीजिए पूंछ है, छिपकली की पूंछ अगर यहाँ से कट जाती है तो कुछ दिन बाद देखेंगे फिर छिपकली की पूंछ आ जाती है, उसी को रीजनरेशन मतलब दोबारा आ जाना, रीजनरेशन पाया जाता है। तो क्वेश्चन पूछता है मैक्सिमम रीजनरेशन पावर platyhelminthes में किसमें पाया जाता है, तो प्लेनेरिया में। काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा गया है। उदाहरण देखिए, platyhelminthes का उदाहरण आप लोग देख लीजिए, टीनिया को कहते हैं फीता क्रीम और फैसियोला को कहते हैं पर्ण क्रीम। तो टीनिया टेपवार्म और फैसियोला लीवर फ्लूक। तो ये आप दो एग्जाम्पल याद कर लीजिए। और चलिए अब हम लोग इंग्लिश में देखते हैं। और इंग्लिश में अगर आप देखिए ज़रूर, हिंदी वाले स्टूडेंट ये कहते हैं कि हिंदी में वीडियो डालिए सिर्फ सिर्फ, नहीं ऐसा कुछ नहीं, हिंदी वाले स्टूडेंट इंग्लिश भी देखना है और इंग्लिश वाले स्टूडेंट तो इंग्लिश देख लेंगे तो हंड्रेड परसेंट उनका क्लियर हो जाएगा। बट हिंदी वाले स्टूडेंट इंग्लिश ज़रूर देखें, एक से दो बार देखें, दो बार में नहीं समझ में आ रहा तीन बार देखें, बट देखें ज़रूर क्योंकि उन्हीं का हेल्प होगा। तो आप लोग अपने हिसाब से करिए और इंग्लिश ज़रूर देखिए क्योंकि एकदम क्लियर हो जाएगा। अगर आप हिंदी इंग्लिश दोनों देखते हैं कोई क्वेश्चन गलत नहीं होने वाला है।
तो ये देखिए platyhelminthes के उदाहरण दोनों, इसके आपको फोटो भी दिया गया, फिगर भी, फीता क्रीम ये है और जिसको टीनिया कहते हैं, और पर्ण क्रीम जिसको फैसियोला कहते हैं ये है। तो ये आप लोग पूरा अच्छे से देख लीजिएगा। चलिए इंग्लिश में करेंगे अभी। तो हेलो गाइज, जब हम कोई वीडियो अपलोड करते हैं फिर उसके बाद आपको एक व्हाट्सअप ग्रुप है, तो WhatsApp group seat in NEET के नाम से व्हाट्सअप ग्रुप है, तो उस पर हम जानकारी इसका स्क्रीनशॉट दे देते हैं, डाल देते हैं उस पर, क्योंकि लिंक तो प्रोवाइड कर नहीं सकते हैं, ये यूट्यूब के ख़िलाफ़ है। तो आप लोग तुरंत अगर नोटिफिकेशन नहीं जा रहा तो seat in NEET यूट्यूब पे ये अपना सर्च कर लिया करिए, seat in NEET channel ऐसे लिख लीजिए, seat in NEET आगे चैनल लिख लीजिए और सर्च कर लीजिए, तुरंत आपको यूट्यूब पे मेरा चैनल दिख जाएगा और ये लोगो आपको तुरंत दिखेगा। ये लोगो, इस लोगो पे आप क्लिक जैसे ही करेंगे तैसे आपको एक ऐसा इंटरफेस आपको तुरंत दिखेगा, होम पेज दिखेगा, वीडियो दिखेगा, प्लेलिस्ट दिखेगा और कम्युनिटी पोस्ट दिखेगा। तुरंत आप वीडियो पे क्लिक करिए, वीडियो पे क्लिक जैसे ही करेंगे आपको पूरी जितनी भी वीडियो आज तक डली हुई है सभी दिखेगी। समथिंग में आठ सौ आठ सौ में वीडियो मेरे चैनल पे हैं। और अगर आप प्लेलिस्ट में जाते हैं तो यहाँ पे प्लेलिस्ट बनी हुई है, अलग अलग प्लेलिस्ट, तो प्लेलिस्ट में भी जाके देख सकते हैं और वीडियो में जो लेटेस्ट वीडियो पड़ी है सभी यहाँ वीडियो में सभी वीडियो मिलेंगी। तो आप लोग ऐसे देखा करिए। Seat in NEET channel, यही तुरंत आप यूट्यूब पे यही लिख लिया करिए। क्या लिखेंगे? Seat in NEET channel, ये पूरा जैसे लिखेंगे तैसे आपको ये लोगो तुरंत मिल जाएगा। लोगो क्लिक करेंगे तुरंत ये आपका इंटरफेस तुरंत ये मिल जाएगा। यहाँ पे वीडियो पे क्लिक करिए तुरंत आपको वीडियो मिलेगा। तो ऐसा आप लोग किया करिए। काफ़ी स्टूडेंट पूछते हैं कि आप लिंक क्यों नहीं शेयर करते, लिंक इसीलिए नहीं शेयर करते, ये यूट्यूब के खिलाफ होता है। तो आप लोग ये सर्च कर लिया करिए seat in NEET channel YouTube पर। चलिए हम लोग आगे चलते हैं। तो चलिए हम लोग platyhelminthes animal kingdom का platyhelminthes इंग्लिश में करने चल रहे हैं। तो आप लोग एकदम हंड्रेड परसेंट ये वीडियो ज़रूर देखिएगा लास्ट तक, एकदम क्लियर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी क्वेश्चन बनते हैं। चलिए, they are have dorsoventrally flattened body. जो platyhelminthes के मेंबर होते हैं उनकी बॉडी जो होती है क्या होती है, डार्सो वेंट्रली फ्लैटेंड होती है, मतलब ऊपर की तरफ और नीचे की तरफ। डार्सल मीन्स होता है ऊपर, जैसे ये देखिए, जैसे ये बना लीजिए तो ये डार्सल हो गया और ये वेंट्रल हो गया, वेंट्रल पोर्शन नीचे वाला होता है। तो दोनों इनकी क्या होती है, फ्लैटेंड बॉडी होती है। मतलब फ्लैटेंड बॉडी मीन्स चपटी होती है, एकदम ऐसे चपटी की तरह होती है। तो ये हो गया, ये क्वेश्चन पूछा जाता है, डार्सोवेंट्रली फ्लैटेंड बॉडी किसकी होती है, तो platyhelminthes की। तो इसी के कारण तो हेंस are called इसको फ्लैट वार्म भी कहते हैं। काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि फ्लैट वार्म्स मेंबर कौन है, और एग्जाम्पल में दिए रहते हैं, इसी के मेंबर दिए रहते हैं, जैसे टीनिया टेपवार्म या फिर फैसियोला लीवर फ्लूक दिया रहता है।
These are mostly endoparasite, ये मोस्टली एंडोपैरासाइट होते हैं, फाउंड इन एनिमल, और ये एनिमल और ह्यूमन्स बींग्स में दोनों में पाए जाते हैं। मतलब पैरासाइट होते हैं तो ये एंडोपैरासाइट मतलब शरीर के अंदर पाए जाते हैं। Flatworm are bilateral symmetrically triplo triploblastic and acoelomate. तो अब ये भी क्वेश्चन काफ़ी बार क्वेश्चन बना भी है कि platyhelminthes जो होते हैं ये सिलोमेट होते हैं, आसिलोमेट होते हैं, सीडोसिलोमेट। तो ये देख लीजिएगा आसिलोमेट, ये एकदम नोट डाउन कर लीजिए कि एकदम पता होना चाहिए कि platyhelminthes में platyhelminthes क्या होते हैं, सिलोमेट या आसिलोमेट। तो ये आसिलोमेट होते हैं। आसिलोमेट का मतलब क्या होता है, इसमें बॉडी कैविटी जो होती है एब्सेंट होती है इन एनिमल में, तो बॉडी कैविटी एब्सेंट होती है तो उसी लिए आसिलोमेट कहते हैं। क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है। और इसमें आर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन पाया जाएगा। और platyhelminthes में हुक्स सकर्स are present होते हैं इन सम पैरासिटिक फॉर्म में। Some of them absorb nutrient from the host directly through the body surface. देखिए ये क्या कह रहा है, कह रहा है कि ये भोजन कैसे लेते हैं। मान लीजिए शरीर के अंदर रहते हैं तो अपने ये सम ऑफ the absorb, अब न्यूट्रिएंट को एब्जॉर्ब करते हैं अपने बॉडी सरफेस से, पूरी बॉडी सरफेस से अपने न्यूट्रिएंट को होस्ट में जहाँ पे रहेंगे उनसे अपना न्यूट्रिशन ले लेंगे। स्पेशलाइज्ड सेल इसमें पाई जाती है, भी काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा जाता है। एक platyhelminthes में स्पेशलाइज्ड सेल पाई जाती है जिसको फ्लेम सेल्स कहते हैं, help in osmoregulation and excretion. और ये फ्लेम सेल्स किसमें हेल्प करती है, ये फ्लेम सेल्स हेल्प करती है ऑस्मो रेगुलेशन एंड एक्सक्रीशन में। जैसे आप लोग लिख सकते हैं कि platyhelminthes में क्या होता है, प्रोटोनेफ्रिडिया पाई जाती है, P R O T O N E P H R I D I A, protonephridia पाई जाती है। यही तो हेल्प करती है ऑस्मो रेगुलेशन एंड एक्सक्रीशन में। अब प्रोटोनेफ्रिडिया में ऐसे आप लिख सकते हैं प्रोटोनेफ्रिडिया, और ऐसे आप क्या बना लीजिए, कोष्टक बना लीजिए, इसके अंदर आप लिख सकते हैं flame cells, F L A M E flame C E double S flame cells ये लिख सकते हैं, या फिर बल्ब सेल लिख लीजिए, B U L B bulb C E double S. ये अलग अलग नाम से पूछा जाता है, कभी फ्लेम सेल देता है, कभी बल्ब सेल, या फिर कभी एक सेल्स और सोलिनोसाइट देता है। तो ये भी सोलिनोसाइट इसी अंदर ये भी लिख लीजिए। चलिए ऊपर लिख देते हैं S S O S O L E N O soleno C Y T E solenocyte cells होती है। ये तीनों सेल्स प्रोटोनेफ्रिडियल सेल होती हैं, तो तीनों हेल्प करती हैं किसमें, एक्सक्रीशन, ऑस्मो रेगुलेशन एंड excretion में। बार बार क्वेश्चन पूछा जाता है।
नेक्स्ट चलिए आगे कहाँ तक, फिर fertilization is internal and development through many larval stage. ये देखिए जो इसमें फर्टिलाइजेशन होता है वो इंटरनल होता है, क्योंकि इनके शरीर के इंटरनल होता है, बाहरी नहीं होता फर्टिलाइजेशन। एंड डेवलपमेंट जो होता है थ्रू मेनी लार्वल स्टेज, मतलब ये लार्वा पहले बनेगा, फिर उसके बाद अलग अलग स्टेज होता है, फिर ये एडल्ट फॉर्म में होते हैं। तो ये चीज़ इसमें पाया जाएगा। इसमें लार्वा मेनी लार्वा पाए जाते हैं। अभी लार्वा हम लोग देखेंगे। ये भी क्वेश्चन बार बार पूछा गया। सम मेंबर्स लाइक प्लेनेरिया, कुछ मेंबर platyhelminthes के होते हैं जैसे प्लेनेरिया, इसमें क्या प्रेजेंट होता है, पॉसेस हाई रीजनरेशन कैपेसिटी। बार बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि रीजनरेशन कैपेसिटी सबसे अधिक किसमें पाई जाती है, तो platyhelminthes के प्लेनेरिया में सबसे अधिक पाई जाती है। प्लेनेरिया को अगर मान लीजिए ये प्लेनेरिया, अगर आप इसको काट देंगे ना तब भी ये अपने आप को रीजनरेट कर ले जाएगी, फिर दोबारा मतलब जनरेट करेगी। जैसे छिपकली का एग्जाम्पल दिए हैं हिंदी में कि अगर छिपकली की पूंछ कट जाती है तो कुछ दिन बाद देखेंगे फिर छिपकली की पूंछ उसमें आ जाती है। तो ऐसे ही रीजनरेशन पावर। एग्जाम्पल देखिए Taenia tapeworm, Fasciola liver fluke, ये देख लीजिए। ये ये आप लोग फिगर भी देख सकते हैं। जैसे देखिए ये टीनिया है, ये जो चपटी की तरह आपको दिख रही है, ये टी, ये टीनिया टेपवार्म है और ये फैसियोला लीवर फ्लूक है। तो काफ़ी बार क्वेश्चन यहाँ एक क्वेश्चन बनता है, अगर ये क्वेश्चन बनता है तो लगता है कि जनरल नॉलेज से क्वेश्चन है, जनरल नॉलेज से क्वेश्चन नहीं रहता, यहीं से क्वेश्चन रहता है। कभी कभी पूछ लेता है कि जो आपका ये टीन लीवर फ्लूक है, ये देखिए Taenia tapeworm, Taenia tapeworm, Fasciola liver fluke. तो फैसियोला लीवर फ्लूक में काफ़ी बार क्वेश्चन पूछता है कि इसमें तो ये देखिए, ये पहले ये लिख लीजिए आप, ये क्या है, फैसियोला है, लीवर फ्लूक, दूसरा नाम फैसियोला और लीवर फ्लूक दोनों एक ही के कहते हैं। तो इसमें पूछता है कि इसमें माउथ पाया जाता है कि एनस पाया जाता है, तो आप लोग नोट डाउन कर सकते हैं, इसमें माउथ प्रेजेंट होता है बट एनस नहीं होता है। ये देखिए माउथ इसमें M O U T H mouth present होगा और एनस जो होता है ये नहीं प्रेजेंट होता, ये एनस एनस जो होता है वो एब्सेंट होता है। और टेप वार्म की अगर बात करेंगे, टीनिया टेप वार्म, तो टीनिया टेप वार्म में इसमें जो होता है माउथ और एनस दोनों एब्सेंट होता है। तो इसमें लिख सकते हैं आप टेप वार्म में M O U T H mouth and anus, A N U S anus दोनों एब्सेंट होता है। तो माउथ एंड एनस दोनों नहीं होता, क्योंकि ये अपने बॉडी सरफेस से, पूरी बॉडी सरफेस से अपना काम चला लेते हैं, न्यूट्रिशन ले लेते हैं और एक्सक्रीशन जो बेस्ट प्रोडक्ट होते हैं वो बॉडी सरफेस से निकाल देते हैं। बट इसमें निकालना और लेना दोनों ये माउथ से ही होता है काम, तो इसमें ओनली माउथ पाया जाता है। तो आप लोग ये ज़रूर एकदम अच्छे से याद करिएगा। चलिए हम लोग ये इसके जो क्या लार्वा स्टेज हैं, काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा जाता है, तो लार्वा स्टेज भी देख लेते हैं।
तो चलिए स्टूडेंट हम लोग देख लेते हैं कि पहले देखते हैं फैसियोला। ये फैसियोला आपको बना हुआ है। फैसियोला का क्या देखते हैं, लार्वा स्टेज देखते हैं। लार्वल स्टेज देखने से पहले एक क्वेश्चन देख लेते हैं। इसमें बार बार क्वेश्चन पूछा जाता है तो एकदम पता नहीं चलता कि क्या ये क्वेश्चन कह रहा है। पूछता मेहलीज ग्लैंड किस में पाई जाती है। आप लोग लिख लीजिए M E H L I S Mehlis gland, G L A N D Mehlis gland. ऐसे आप लोग याद कर सकते हैं महिला ग्लैंड, यम महिला ग्लैंड। तो महिलीज ग्लैंड को महिला ग्लैंड याद कर सकते हैं क्योंकि ये यूट्रस जो होता है, आ, यूट्रस किस में होगा, फीमेल में ही होती है। तो ये मेहलीज ग्लैंड क्या करती है, ये सिक्रीशन प्रोवाइड करती है, लुब्रिकेट पैसेज करती है एग। जब यूट्रस में एग जाता है, जैसे क्या पहले एम्पुलरी इस्तमस जंक्शन जंक्शन से फर्टिलाइजेशन होके फिर उसके बाद यूट्रस में जाएगा, तो ये लुब्रिकेट प्रोवाइड करती है, कोई चीज़ सिक्रेट करती है और लुब्रिकेट करती है, तो आसानी से वहाँ से यहाँ से मान लीजिए ये यूट्रस है, यूट्रस से ये क्या इस्तमस जंक्शन है, यहाँ से डायरेक्ट मतलब जाना होगा ना अंडे को, एग्स को, तो ये लुब्रिकेट प्रोवाइड करती है। तो क्वेश्चन यही पूछता है कि महलीज ग्लैंड किस में पाई जाती है, तो आप लगाएंगे क्या, फैसियोला आप लगाएंगे। ये आप लोग याद कर लीजिएगा ज़रूर। और फैसियोला के क्या, फैसियोला के क्या लार्वल स्टेज क्या होते हैं, तो ऐसे लिख सकते हैं आप, यम मिस रेशमा आप लोग लिख सकते हैं। हम ऐसे ही याद किए थे मिस रेशमा, मिस ऐसे याद किए थे, मिस आर ए सा मा, ऐसे हम याद किए थे। मिस का मतलब होता है मिरासीडियम होता है, तो आप लोग लिख सकते हैं M I R A Mira C I D I U M miracidium हो गया। और यस से क्या होगा, यस से सरकेरिया हो जाएगा, यस से स्पोरोसिस्ट हो जाएगा, S P O R O sporo C Y C Y S T sporocyst हो जाएगा। और आर से क्या हो जाएगा, रेडिया हो जाएगा, R A D I A redia हो जाएगा। और सी पहले सी से सरकेरिया हो जाएगी, C E R C A R I A cercaria. और बचेगा यम, यम से आपका हो जाएगा metacercaria, M E T A meta C E R cer C A R I A cercaria, metacercaria हो जाएगा। तो ये आप लोग एकदम देख लीजिएगा, इसमें पांच लार्वल स्टेज पाई जाती हैं, किसमें, फ्लैटवार्म में। अब आएंगे आप टीनिया टेपवार्म में, इसमें देख लीजिए कितनी आपको क्या, आप लोग ऐसे एक इसमें ट्रिक इसमें भी याद कर लीजिए, ओम प्रकाश सर्कस मैन ऐसे लिख लीजिए, Om Prakash P E R C A S Prakash circus C I R C U S circus मैन लिख सकते हैं। तो ये देख लीजिए, ये दोनों एक कर लीजिए, ये दोनों एक कर लीजिए। ओम प्रकाश मीन्स क्या होगा, आंको स्फे आंको स्पोर होगा। आंको स्पोर लार्वा क्या सेकेंडरी होस्ट होता है पिग का। तो लिख लीजिए, ये देखिए लिख दे रहे हैं O N O N C H O S P H E R N D, oncosphere larva क्या होता है, ये पिग का होता है, पिग का सेकेंडरी होस्ट होता है। आंकोस्पोर लार्वा का सेकेंडरी होस्ट क्या होता है, ओम प्रकाश, प्रकाश मीन्स पिग होता है। सुअर मतलब सुअर, ओम प्रकाश का सेकेंडरी होस्ट क्या होगा, सेकेंडरी होस्ट ये होता है। और सिस्टी सर्कस, इसमें देख लीजिए circus means cysticercus, C Y C T I C E R C U S, cysticercus larva जो होता है इसका प्राइमरी होस्ट मैन होता है, मैन मीन्स आदमी, प्राइमरी होस्ट। तो ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ये आप लोग पूरा कंप्लीट हो गया। और आप लोग वीडियो को ज़रूर शेयर करें और चैनल को अगर पहली बार आप वॉच कर रहे हैं तो सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर करें, क्योंकि आप ही लोग के हेल्पफुल के लिए चैनल क्रिएट किया गया और पूरा एनिमल किंगडम अच्छे से करा दिया जाएगा, जिससे आपका कोई क्वेश्चन गलत नहीं होगा। तो आप लोग पूरा अच्छे से देखा करिए। टीनोफोरा हो गया था इसके पहले, और इसके पहले चलिए हम लोग एक बार रिवाइज कर लेते हैं सिलेंट्रेटा, टीनोफोरा और platyhelminthes. तो पोरीफेरा देख लीजिए, पोरीफेरा में कॉनोसाइट सेल पाई जाती हैं, ये एक बार देख लीजिए। कॉनोसाइट हर्माफ्रोडाइट होते हैं। और नेक्स्ट में इसके स्काइफा, इसके एग्जाम्पल आप लोग देख लीजिएगा पोरीफेरा के, जैसे इसके Sycon, Scypha, Spongilla fresh water, Euspongia bath sponge और फाइलम सिलेंट्रेटा निडेरिया हो गया था। तो निडेरिया में भी नीडोसाइट सेल पाई जाती हैं, पॉलीमेड्यूसा स्टेज होती है, hypostome, Physalia Portuguese man of war important है, क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है। तो ये सब टीनोफोरा में आप लोग बायोलुमिनेसेंस याद कर लीजिए। वो प्लूरोब्रैंकिया टीनोप्लेना इसका क्या है नाम है, दूसरा नाम, और इसके सी वालनट भी कहते हैं, कॉम जेली भी कहते हैं। नेक्स्ट platyhelminthes तो अभी हम लोग पढ़े ही हैं। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। आप लोग प्लीज़ चैनल को ज़रूर शेयर करें और कोई भी जान आपको कमेंट में आप कोई भी क्यूरी है तो लिख सकते हैं। और अगर कोई भी आप क्वेश्चन पूछते हैं तो उसकी ज़रूर वीडियो मेरे चैनल पे बनी हुई रहती है, तो आप चैनल पे भी देख सकते हैं। Thank you.